प्रेजिदेंट जो बाइडन और जो जो बाइडन ने एक स्पेशल मेसेज भेजा है प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी सहाब के लिए तो आप देखें कि चाइना जो कि हम समझते हैं कि हम चाली अभी तक चाइना की बेस पे रहे हैं अगर चाइना उनके साथ काम करने को तेहार है तो हम क्यों नहीं हम क्यों नहीं कर सकते हैं इसको थोड़ा इंटरप्रेट कीजेगा विद्शबाश शरीफ मतलब उन्होंने फुट ठाने से पहले ही पूरी दुनिया मबारक दे रही है तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि इस समय भारत की चुनाप संपन हो चुके हैं और फिर से तिसरी बार भारत की प्राइम निश्र मोदी जी बनने जा रहे हैं जिसके उपर दुनिया भार के लीडर्स ने मो भारत की प्रोसी देशों से आया है बलकि दुनिया के जो बड़े-बड़े देश हैं चाहिए हो अमेरिका हो रसिया हो चाहिना हो सब की तरफ से मोदी जी को तिसरी बार भारत की प्राइम निश्र बनने पर बदाहीज संदेश तो आये हैं लेकिन उसी इसासात कुछ देश जब शैबाश सरीफ जो की पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने दूसरी बार पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर सिपकी ओधली यानि सपत लिया तब भी दुनिया के बड़े देशों से शैबाश सरीफ को ना कोई बदाही संदेश पे जा गया ना कोई मैसेज जिसको देख रहे हैं कि पाकिस्तानी सौट है तो दोस्तो आई देखते हैं पाकिस्तानी میडिया की इस लटस वीडियो को दुनिया भर के और जो लीडर्स वो प्राइम इन्टर नेंदर मूदी को उनकी हिस्टॉरिक थर्ड टर्म पर मुबार्ग बादें पेश कर रहे हैं अगर्ट सब्सक्राइब के साथ परेज़न जो बादें नेंदर मूदी के साथ प्रेज़ड़ जो बाइडन नेएsmकंड को हेल किया है उन्होंने उसको कहा है कि यह जो win है और इन्धिया के जो elections हैं उसके ओपर प्रेजिट बाइडन ने बहुत खुशी का इजहार किया है और कहा है कि इस से दोनों country's के जो ties है वो मजीद strengthen होंगे प्रेजेंट जो बाइडन ने कहा कि congratulations to Prime Minister Nayendra Moody and National Democratic Alliance on their victory प्रेड़ेंट बाइडन ने आगे लिखा अपनी ट्वीट में कि दी फ्रेंडशिप बेइन आवर निशन्स इस ओनली ग्रोइंग एज वी अनलॉक एशेर फ्यूजर अफ अनलिमिटेड पोटेंशल और सिरफ यही नहीं बलके मुदी सहाब ने दुनिया भर के लीडर्स को उ उन्होंने ह्कूमत बनाए नहीं एंड़िये अलाइंस उसके पास नहीं आया उनके पास 240 45 सीड्स थी लेकन दुनिया ने मभार्कें देनी शुरू करती जो बाइडन ने मभार्क दी चाइना ने मभार्क दी सबने मभार्क दे ताड़ साब इसको थोड़ा इंटरप्रेट क के हल्फ लेने पे और नरिंद्रा मोधी के हल्फ लेने में जमीन अस्मान का फरक है आपके शिवाज श्रीफ साब को अभी लोग अली अमीन गंडापुर जैसे लोग कई जो है रुजाना घ्रिबान पकड़ते हैं से अकूमत का तो आपका क्या है दुनिया आपके क्यों नैशनल जरीदे को इंटर्व्यू दिया जा रहा है कोई है ऐसा बंदा मर्द इनसान पाकिस्तान जो जेल को जेल बना दे चीमा साथ आप कितने ताकतवर हैं आपकी जूडिश्री के हलात क्या है आपकी एसंबलियों के क्या हलात है तो आपका क्या खेले दुनिया देखने कामियाबी जो है वो मुबारक हो अभी उनके पास मिजॉरिटी नहीं आई ये है क्रिडिविलिटी इसे बोलते हैं कि दुनिया आपके साथ हर कीमत पे चलना चाहती है